नमस्ते डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Rahul Hans Chaudhary और मैं आप सभी का स्वागत कर रहा हूं PT education के यूट्यूब चैनल पे। तो आज है हमारा सेशन नंबर 16 और आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है NATIONAL RECRUITMENT AGENCY। बहुत ही क्रूशियल टॉपिक है। अभी हाल ही में इस पे एक डिसीजन आया है कि यूनियन कैबिनेट ने इसको मंजूरी दे दी है इस एजेंसी को। बेसिकली बजट में भी इसके बारे में बातचीत की गई थी, तो हम देखेंगे कि क्या है NRA और क्या इससे रिलेटेड, क्या इसके पॉजिटिव्स हैं, क्या नेगेटिव्स हैं, और फिर आपके लिए लास्ट में question of the day. So let's begin our work for today. पूरे जोश के साथ स्टार्ट करते हैं। कमेंट्स में, कमेंट थ्रेड में लिख के दिखाइए, करके दिखाएंगे, राइट। सबसे पहला है हमारा National Recruitment Agency। National Recruitment Agency में आपका सबसे पहले जो आ रहा है वो आ रहा है एक CET कंडक्ट होगा, that is common eligible test. ये कॉमन टेस्ट होगा सभी Govt exams के लिए। इसके लिए जो बजट रखा गया है, जो गवर्नमेंट ने जो इसके लिए बजट रखा है, अराउंड 1500 करोड़ का बजट है। तो सभी जो government jobs हैं for group B and group C exams, उनके लिए सिर्फ एक ही टेस्ट हुआ करेगा। अब मल्टीपल एग्जाम्स देने की ज़रूरत नहीं है, uh, सबकी अलग अलग फीस भरने की ज़रूरत नहीं है, सभी एग्जाम्स को अलग अलग सेंटर पे जाके देने की ज़रूरत नहीं है। लाइक पहले क्या होता था कि कोई एग्ज़ाम मेरा 2 अगस्त को है, कोई 2 सितंबर को है, कोई 2 अक्टूबर को है, नहीं 2 अक्टूबर को नहीं होता, उस दिन गांधी जयंती होती है, कोई 3 अक्टूबर को है, वैसे 4 अक्टूबर को प्रीलिम्स है। तो हर दिन आ, हर महीने एग्जाम्स डेट अलग अलग होते थे, फिर उनका ट्रांसपोर्टेशन अलग अलग होता था, उनकी फीस अलग अलग होती थी। तो सरकार ने इस चीज़ को देखते हुए एक नई चीज़ लॉन्च की है, that is National Recruitment Agency। उसके तहत सिर्फ और सिर्फ एक कॉमन एलिजिबल टेस्ट, सिर्फ एक टेस्ट देना होगा for the post of group B and group C, मतलब नॉन गैजेटेड पोस्ट के लिए। जो सरकार की तरफ से डेटा आया है, सरकार का यह कहना है कि लगभग 2.5 करोड़ युवा 1.25 लाख जॉब्स के लिए अप्लाई करते हैं और सेपरेट शेड्यूल और सेपरेट फीस के साथ अप्लाई करते हैं। जैसे अभी हाल ही में पिछले साल रेलवे के कुछ एग्जाम्स हुए थे, तो रेलवे के जो एग्जाम्स की जो फीस थी उसमें एक सिस्टम निकाला गया था कि आप फी पेमेंट कर दीजिए और अगर आपका पहला फेज क्लियर नहीं होगा तो आपको फी रिफंड हो जाएगी। लेकिन हुआ क्या कि जब ये सिस्टम किया गया तो इसमें एग्जाम सेंटर्स बहुत दूर दूर डाल दिए गए। लाइक कि कोई दिल्ली का स्टूडेंट है, दिल्ली का एस्पिरेंट है, उसकी उसकी उसके सेंटर को डाल दिया गया शिलोंग, तो इतनी दूर दूर की तरफ उसको भेजा गया। तो ये जो ट्रांसपोर्टेशन जो लगाई गई तो उस पर काफ़ी ज़्यादा रेलवे बोर्ड जो था, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड काफ़ी ज़्यादा विवादों में रहा था पिछले साल। तो बेसिकली NRA कैसी बॉडी है? NRA एक मल्टी एजेंसी बॉडी है और जो कि काम करेगी रिक्रूटमेंट प्रोसेस का, रिक्रूटमेंट साइकिल को फास्ट करेगी, तेज करेगी।
क्योंकि अभी पेंडेमिक के बाद जो इकोनॉमी की हालत, जो स्टैट्स आ रहे हैं बहुत ही खतरनाक है। आज मैं आपको एक शॉकिंग खबर भी बताऊंगा, आप जानेंगे मेरे साथ। तो पहले क्या होते थे कि जो ये नॉन गैजेटेड पोस्ट जो होते थे group B group C category के, तो इसको तीन बोर्ड्स कंडक्ट करती थी। एक था हमारा SSC, एक था आरआरबी और एक था आईबीपीएस। तो अब इन तीन को हटा के सिर्फ एक ही NATIONAL RECRUITMENT AGENCY की बात की गई है, जो एक CET बनाएगी, कॉमन एलिजिबल टेस्ट, जिसका एक ही एग्जाम होगा। अब हर एग्जाम के लाइक आप बैंकिंग में जाइए या आप SSC में जाइए, SSC सीजीएल दीजिए, आप कोई भी अगर आप आरआरबी के एग्जाम्स ले लीजिए, तो उसमें क्या होता है कि हर एक में एक प्री स्टेज होता है, फिर मेंस होता है, राइट। और कई एग्जाम्स में फिर इंटरव्यू भी होता है। तो प्री को कॉमन किया गया है, तो यहाँ कॉमन एलिजिबल जो टेस्ट है वो दोनों फेज का नहीं है, सिर्फ फर्स्ट राउंड का है। तो preliminary test conducted by NRA after which candidates can use the scores to apply to the individual agencies for the next round for all central government jobs. मतलब मेरा फर्स्ट फेज मैंने दिया और मेरा क्रैक हो गया, तो मेरे पास अब ऑप्शन है कि मैं किस किस में अप्लाई कर सकता हूं अपने स्कोर से। मैं बैंक्स में भी अप्लाई कर सकता हूं, मैं SSC में भी अप्लाई कर सकता हूं, मैं आरआरबी में भी अप्लाई कर सकता हूं। तो ये गवर्नमेंट ने काफी अच्छा एक प्रोसेस बनाया है। It's just like very similar to the exam process of CAT. वहां कैट का स्कोर होता है, गेट का स्कोर होता है, तो उसी के जैसा ही कुछ पैटर्न गवर्नमेंट यहाँ बनाने की कोशिश कर रही है, जो कि बहुत अच्छा है, क्योंकि रिक्रूटमेंट साइकिल को काफी आ, काफी आसान बना देगा और स्टूडेंट्स की भी जो फीस जो है, स्टूडेंट्स की जो फीस का जो चार्जेस लगते हैं, जो उनके सेपरेट शेड्यूल्स हैं, ट्रांसपोर्टेशंस हैं, उनके ऊपर जो स्ट्रेस है उसको भी काफ़ी रिलीज किया जाएगा। तो बेसिकली एक अच्छा कदम है। उसके बाद ये जो CET है इसके तीन लेवल होंगे। फर्स्ट फॉर ग्रेजुएट जिन्होंने ग्रेजुएशन पास की है, second for twelfth pass and third for tenth pass. तो हर लेवल के हर लेवल के बंदे इसमें अपीयर हो सकते हैं और अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में इसे लॉन्च किया जाएगा, कॉमन एलिजिबल टेस्ट लिया जाएगा, जिससे कि रूरल यूथ, वुमेन और डिसएडवांटेज कैंडिडेट्स को ज़्यादातर मदद मिले। पहले क्या होता था कि लाइक आपके एक ही मंथ में सपोज कीजिए आपके चार एग्जाम्स हैं, तो सपोज कीजिए कि आपका एक आरआरबी का एग्जाम है और फिर दो दिन के गैप के बाद आपका एक बैंक का भी एग्जाम है। तो जो रूरल के बंदे होते थे फिर उनको जो ना सेलेक्ट करना पड़ता था। हालांकि फॉर्म उन्होंने दोनों भरे हैं, पैसा दोनों को दिया है, लेकिन टाइम गैप होने की वजह से जो टाइम नैरो जो है, दो दिन का गैप है, तो उसमें वो सोचते थे कि यार कहाँ इतनी दूर जाएंगे, तो जिसकी तैयारी ज़्यादा अच्छी है वही एग्जाम दे देते हैं। तो इस वजह से गवर्नमेंट ने एक कदम उठाया कि ये चीज़ भी ना रहे, कॉमन स्कोर आएगा, कॉमन स्कोर से फिर वो स्टूडेंट फेज टू के लिए किसी भी बोर्ड में जाके अप्लाई कर सकता है।
राइट। इसके बाद NRA मॉक टेस्ट भी बनाएगी, जैसे एनटीए मॉक टेस्ट लेती है, आपको मालूम होगा एनटीए, ठीक है, एनटीए जेई मेंस के लिए है। तो एनटीए क्या करती है कि जैसे ही वो जेई मेंस लाती हैं तो वो एक मॉक टेस्ट भी कंडक्ट करती हैं, एक सैंपल मॉक टेस्ट देती हैं। तो रूरल यूथ के लिए, उनकी प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि जो डिजिटल एजुकेशन के साथ जो प्रॉब्लम है वो ये प्रॉब्लम है कि जो अर्बन यूथ है उनके लिए तो ठीक है, वहाँ पे इंटरनेट है, वहाँ पे उनके पास फैसिलिटीज़ हैं तो वो सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन जो गांव के बंदे हैं उनके पास फैसिलिटीज़ उतनी अच्छी नहीं है, तो वो मॉक टेस्ट सही से नहीं लगा पाते, सही से उनकी प्रिपरेशन में कुछ कमियां रहती हैं। जैसे कि नीट के लिए भी, भी अभी झगड़ा चल रहा है। नीट जो हमारा जो मेडिकल का एग्जाम है, इसमें कई एक्सपर्ट्स का ये मानना है, स्पेशली फ्रॉम साउथ इंडिया, कि ये इक्वलिटी को रिप्रेजेंट नहीं करता, राइट। तो इस पर आप रिसर्च कीजिएगा कि मैंने ऐसा क्यों कहा कि नीट या जेई मेंस जैसे एग्जाम जो है वो इक्वलिटी को रिप्रेजेंट नहीं करते, राइट। इसके बाद 24/7 हेल्पलाइन और ग्रीवांस रिड्रेसल पोर्टल भी अवेलेबल होगा NRA के थ्रू। बेसिकली जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो हर डिस्ट्रिक्ट में होगा और स्पेशली जो है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स को काफी महत्व दिया गया है। यहाँ पे 117 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स डिस्ट्रिक्ट्स है हमारे पास। नेक्स्ट जो कॉमन एलिजिबल टेस्ट है, कॉमन एलिजिबल टेस्ट में जो आपका स्कोर आया वो तीन साल के लिए वैलिड रहेगा। जस्ट लाइक कैट का स्कोर होता है या फिर जो गेट का स्कोर होता है, मैंने आपको पहले बताया था, ये बिल्कुल सिमिलर प्रोसेस पे गवर्नमेंट जा रही है, जैसे ये कैट गेट के थ्रू जाते हैं। तो तीन साल के लिए आपका ये स्कोर वैलिड रहेगा from the date of declaration of result, और जो बेस्ट स्कोर है वो आपका चूज किया जाएगा। जैसे आपने जो भी एग्जाम दिए हैं तो उसमें जो आपका बेस्ट स्कोर है उसे वो लिया जाएगा, ठीक है। नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी अनलेस वो मैटर हो अपर लिमिट का, जो अपर लिमिट एज रिलैक्सेशन जो भी है रिजर्व कैटेगरी के लिए या किसी के लिए, वो गवर्नमेंट अपने नोटिफिकेशन में पॉलिसीज में मेंटेन करके आपको देगी। उसके बाद करिकुलम क्या होगा, जब एक ही टेस्ट आप बना रहे हैं, आप SSC के लिए भी एक ही टेस्ट बना रहे हैं, आप आरआरबी के लिए भी एक ही टेस्ट बना रहे हैं, आप आईबीपीएस के लिए भी एक ही टेस्ट बना रहे हैं, तो इनका सिलेबस क्या होगा? तो सिलेबस भी कॉमन होगा और एक स्टैंडर्ड सिलेबस होगा। इनिशियली ये एग्जाम 12 लैंग्वेजेस में लॉन्च किया जा रहा है, हालांकि ये कहा गया है कि बाद में इसे 22 लैंग्वेजेस पे भी, जो कि हमारे शेड्यूल 8 में है, जितने लैंग्वेजेस हैं उन सभी में हम इसे लॉन्च करेंगे, लेकिन फिलहाल इनिशियली 12 लैंग्वेजेस में ये एग्जाम कंडक्ट होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि कितना डाइवर्स है हमारा देश, राइट। तो ये उस हिसाब से भी बहुत अच्छा है कि मल्टीलिंगुअल और डाइवर्सिटी को भी ये जो CET है या NRA है सपोर्ट कर रहा है, ताकि सबके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी बनी रहे। उसके बाद रिक्रूटमेंट साइकिल की जो प्रोसेस है वो रिड्यूस हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा सेक्शन को, काफ़ी ज़्यादा यूथ के सेक्शन को बेनिफिट मिलेगा।
ये कुछ पीआईबी के ग्राफिक्स हैं जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, इसको ध्यान से आप पढ़ लीजिएगा। पूरे दस स्टेप में पूरा कुछ लिखा हुआ है जो हमने यहाँ पे पूरा डिस्कस किया ब्रीफ में, तो पूरा संपूर्ण ये आपके पास, इसको आप अच्छे से यूज कीजिए। मेन बात क्या है दोस्तों यहाँ पे कि एक गौर करने वाली बात यह है कि एक होता है एग्जाम, उसके बाद ये प्री का एग्जाम हो गया, उसके बाद ये मेंस का एग्जाम हो गया, उसके बाद ये इंटरव्यू हो गया, उसके बाद आपकी आएगी रैंक लिस्ट, मेरिट लिस्ट कह लीजिए, उसके बाद आपका आएगा अपॉइंटमेंट। तो इतने प्रोसेस से गुजरने के बाद एक बंदे को, एक एस्पिरेंट को इतने मशक्कत के बाद, इतनी मेहनत के बाद, इतनी तपस्या, लगन, इंतजार के बाद उसको एक गवर्नमेंट जॉब मिलती है, राइट। गवर्नमेंट ने का जो ये कदम है वो सिर्फ पहले ब्लॉक पे चोट कर रहा है, आप समझ रहे हैं इस बात को। उन्होंने बाकी सारे ब्लॉक्स पे चोट नहीं किया, ये बाकी सारे जो ब्लॉक्स हैं ये सब रिस्पेक्टिव बोर्ड्स के पास ही हैं, वही इनकी प्रोसेस को देखेंगे। होता क्या है कि एग्जाम तो हो जाते हैं लेकिन फाइनल रिजल्ट तक आते आते काफी देरी हो जाती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अभी आप SSC CGL को देख लीजिए, ठीक है, तो फाइनल रिजल्ट के आते आते तक काफी देरी हो जाती है। तो गवर्नमेंट का जो प्रोसेस है वो यहाँ पे चोट नहीं कर रहा है, वो इफेक्टिव जो पॉलिसी बनाई गई है वो यहाँ पे इंप्लीमेंट नहीं हो पा रही है, यहाँ पे हो पा रही है। तो ये इस पॉलिसी का, इस ये जो पॉलिसी अभी आई है जिसको यूनियन कैबिनेट ने मंजूरी दी है, उसका एक नेगेटिव एस्पेक्ट है ये, तो इसको आप ध्यान रखिएगा अच्छे से, right. One nation one exam पढ़ लीजिएगा, द हिंदू से मैं ये निकाल के आपके लिए लेके आया हूँ। बेसिकली ये कोई टैगलाइन नहीं है, ये मैं आपको बता दूं, this is not a tagline, ये गवर्नमेंट ने कोई टैगलाइन नहीं दी है, ये मैंने बस खाली वन नेशन वन टैक्स है तो मैंने ऐसे ही वन नेशन वन एग्जाम का यहाँ पे डेफिनेशन दे दिया है। तो इसको आप पढ़ लीजिएगा, जो सारा हमने डिस्कस किया है वो सब कुछ यहाँ पे है, ठीक है। RRB, railway recruitment board, staff selection commission, institute of banking personnel selection, ठीक है। इसके बाद ये कुछ स्टैट्स है, बहुत ही ये स्टैट्स ऐसे स्टैट्स है जो बिल्कुल दिल दहलाने वाले स्टैट्स है कि भारत की इकोनॉमी किस तरफ जा रही है, कैसे हम यंग एंड जॉबलेस, मतलब हमारा जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है, तो आप मुझे बताइए, आपके लिए पहला सवाल कि डेमोग्राफिक डिविडेंड है क्या? तो हमारा जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है, कहीं वो डेमोग्राफिक डिजास्टर ना बन जाए, तो उसके लिए ये जो साल है ये बहुत ही क्रूशियल है, क्योंकि इकोनॉमी बहुत ही, मतलब क्या एक तरीके से कह लीजिए कि रिसेशन में ही जा रहा है, ठीक है। एक शॉकिंग खबर जो है वो मैं आपको अगली स्लाइड में दिखाऊंगा, पहले इसको समझ लेते हैं। जैसे ये जो नीला बार है ये देखिए, job losses in April compare to August, अगस्त के कंपेयर, अप्रैल और अगस्त के कंपैरिजन में कितने जॉब लॉस हुए और जुलाई और अगस्त के कंपैरिजन में कितने जॉब लॉस हुए, तो ये पूरा स्टैट है, देख लीजिए। स्मॉल एंड ट्रेडर लेबरर्स सबसे ज्यादा यहाँ पे आ, सबसे ज्यादा इनको चोट पड़ी है। उसके बाद एंटरप्रेन्योर्स हालत खराब है, एंटरप्रेन्योर्स बनने की कोई जरूरत नहीं है भारत में, राइट। यही स्टैट्स तो यही बता रहे हैं। ये सी एम आई ई का स्टैट है, centre for monitoring Indian economy. उसके बाद सैलरीड एम्प्लॉयज।
एक पॉजिटिव न्यूज ये है कि jobs in farm sector increase हुए हैं, क्योंकि फार्म अच्छा फार्म अच्छा कर रहा है, एग्रीकल्चर अच्छा कर रही है, लेकिन वो है ही कितना, that is just 16% of the GDP, ठीक है। ताकि तभी आपने देखा होगा कि सीमेंट इंडस्ट्री काफ़ी ज़्यादा उछाल कर रही है। आप अगर सड़कों पे जा रहे होंगे तो आप देखेंगे कि बोर्ड्स में, रोड्स पे जो खंबे लगे होते हैं उसमें सीमेंट की ब्रांडिंग काफ़ी ज़्यादा हो रही है, क्योंकि उसमें इन्वेस्टमेंट अभी ज़्यादा है, क्योंकि उनकी साइकिल बहुत अच्छी चल रही है due to rural development, right. तो वहाँ पे हमारा ठीक है, काफ़ी सारे एक्सपर्ट्स और इकोनॉमिस्ट का कहना था कि क्या भारत इंडिया का पेन उठा पाएगा, तो इसमें भारत और इंडिया ये दोनों अलग अलग बातें कही गई हैं। Basically Bharat for rural part and India for urban part, right. उसके बाद और देशों में क्या हालत है, यूथ अनएम्प्लॉयमेंट रेट 2019 में क्या था और 2020 में क्या है, ये एक तरीके से देशों का कंपैरिजन है। देखिए कैसे बढ़ रहा है ये, और ये सिर्फ भारत के साथ ही नहीं है, Bangladesh, Pakistan, Thailand, Vietnam, Indonesia सबके साथ ये बढ़ रहा है। सबसे ज्यादा जो मार पड़ी है वो यंग वुमेन को पड़ी है। वुमेनों की हालत बहुत ज्यादा खराब हुई है इस पेंडेमिक के बाद, उनके जॉब लॉसेस काफी ज्यादा हुए हैं। ये आप ग्राफ देख सकते हैं कितना डिप कर गया। उसके बाद यूथ इश्यूज, तो इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, बहुत ही काम का है ऐसे लिखने में और कुछ स्टोरीज लिखने में, कुछ पॉइंट्स देने में, डिस्कशन में आपके काम आ सकता है, राइट। और ये है वो सबसे ज्यादा शॉकिंग न्यूज जो कल आई, 1.89 crore salaried Indians lost job since April, 50 lakh जिनमें से सिर्फ और सिर्फ जुलाई में। तो ये हालत हो गई है कि जो जो सैलरी पे थे उनकी जॉब ही चली गई। अनएम्प्लॉयड की तो बात ही नहीं है यहाँ पे, जिनकी जॉब लगी नहीं उनकी तो बात ही नहीं है, जिनकी जॉब थी उसमें लगभग लगभग एक करोड़ नब्बे लाख भारतीयों की जॉब चली जा चुकी है अप्रैल से, और 50 लाख की जॉब तो सिर्फ और सिर्फ जुलाई में गई है। तो ये बहुत ही बड़ी शॉकिंग खबर है। आज का आपका question of the day, question को अच्छे से पढ़िए, बताइए क्या इसका आंसर होगा। National recruitment agency aims to conduct, क्या करना चाह रही है NRA? Common entrance exam for all gazetted post at central and state government, common entrance test for non gazetted posts in government and public sector banks, recruitment test for non-permanent and contractual teachers in central and state government schools, separate exam for Indian military and paramilitary forces. तो ये आपका क्वेश्चन है and the correct answer is option B, non gazetted post के लिए है in government and public sector banks. हालांकि कहा गया है कि आगे चल के ये जो स्कोर आपका जो आएगा जो तीन साल के लिए वैलिड है, अभी तो सेंट्रल गवर्नमेंट में ही आप इसे अप्लाई कर सकते हैं और कुछ public sector banks public sector banks में, लेकिन बाद में आप इसे स्टेट गवर्नमेंट में भी अप्लाई कर सकते हैं और कुछ पीएसयूज में अप्लाई कर सकते हैं, इवन कुछ प्राइवेट फर्म्स में भी अप्लाई इस स्कोर को आप कर सकते हैं, जिसके थ्रू आपको कुछ ना कुछ जॉब मिल ही जाएगा, राइट। तो ये था आज का हमारा सेशन। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। सेशन को लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले, और ये कुछ पीटी रिसोर्सेज हैं आपके लिए। टीम आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही है लगातार, इसको आप अप्रिशिएट करें। आज के लिए मेरे तरफ से इतना ही। हमारी मुलाकात जल्दी अगले सेशन में होगी एक एक्साइटिंग सेशन के साथ। टिल then take care, नमस्ते, जय हिंद।
वाले ये बच्चे अभी है ही हमारे।